इस IAS अफसर को चल रही थी बड़ी ज़िम्मेदारी देने की बात। खुल गया सारा राज, हेमंत की अभी और बढ़ेंगी मुश्किलें। ईडी ने पीएमएलए कोर्ट में दाखिल रिमांड आवेदन में पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren व उनके करीबी आर्किटेक्ट विनोद सिंह के बीच व्हाट्सएप पर बातचीत के चैट का भी उल्लेख किया है और उससे संबंधित कुछ नमूने भी प्रस्तुत किए हैं। ईडी ने बताया है कि दोनों की बातचीत के बीच संबंधित पाँच पन्ने निकाले गए हैं। ये चैट गोपनीय दस्तावेजों के आदान प्रदान से संबंधित है। रिमांड पर पूछताछ के दौरान Hemant Soren को ईडी ने उनके व विनोद सिंह के बीच व्हाट्सएप चैट को भी दिखाया। उक्त चैट में बहुत सी संपत्ति से संबंधित सामग्री है। हेमंत ने उक्त व्हाट्सएप के प्रिंटआउट पर हस्ताक्षर से इनकार किया है। इसके बावजूद उन्होंने ये स्वीकार किया कि उक्त चैट उनके बीच बातचीत से ही संबंधित है। व्हाट्सएप चैट में केवल विभिन्न संपत्तियों से संबंधित गोपनीय सूचनाओं का आदान प्रदान ही नहीं था, बल्कि ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, सरकारी दस्तावेजों का आदान प्रदान आदि भी एक दूसरे से शेयर किया गया था। इसके एवज में बड़ी मात्रा में धन की उगाही की गई और उसका लेन देन हुआ। इसके अलावा विनोद सिंह का व्हाट्सएप चैट अन्य लोगों से भी था जो अधिकारियों के ट्रांसफ़र पोस्टिंग से संबंधित था। विनोद सिंह के व्हाट्सएप चैट में झारखंड कर्मचारी चयन आयोग आदि की प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित विभिन्न पहचान पत्र भी शेयर किए गए हैं। नरेंद्र प्रसाद सिंह जेल अधीक्षक जिला जेल चास बोकारो में पदस्थापित थे। उन्होंने केंद्रीय कारा होटवार के लिए इच्छा जताई थी। वहीं जिला जेल चाईबासा के जेल अधीक्षक जितेंद्र कुमार ने हजारीबाग सेंट्रल जेल के लिए इच्छा जताई थी। उक्त पेपर के नीचे कुल शून्य दशमलव पचहत्तर करोड़ रुपए लिखा गया है।
आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें और ऐसी ताज़ा तरीन और रोचक जानकारियाँ प्राप्त करते रहें।